नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। बात करेंगे हरियाणा कौशल रोजगार निगम से जुड़ी नई जानकारी के साथ। तो हरियाणा कौशल रोजगार निगम में आप सभी को पता है अट्ठाईस तरह की जो है भर्तियां निकली हुई हैं, लास्ट डेट आज उनकी चली हुई है। तो एक विशेष जानकारी आपके लिए रहेगी, ग्रुप डी सी टी का रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। अब बात आती है ग्रुप सी का भी रिजल्ट आया हुआ पहले ही। तो सी टी में अपने जो है कौन से नंबर आपको अपलोड करने हैं, ग्रुप डी के करें या ग्रुप सी के करें। तो आपसे पहले भरवाया गया था एक्सपीरियंस डिटेल के अंदर आपसे प्रेफरेंस भरवाई गई थी आपकी पांच पोस्टों की प्रेफरेंस, ठीक है। उसमें आपने देखना है कौन से लेवल की पोस्ट भरी है, लेवल वन की भरी है, लेवल टू की भरी है या लेवल थ्री की भरी है। अगर लेवल वन की आपने पोस्टें भरी है, मतलब कि ग्रुप डी की पोस्टें अगर आपने सेलेक्ट की हैं, तो आप ग्रुप डी का सी ई टी के मार्क अपलोड करो। अगर आपने ग्रुप सी की प्रेफरेंस भरी है, ठीक है, जैसे ड्राइवर है, कंडक्टर है, या फिर कह सकते हैं टीजीटी की पोस्टें हैं, ठीक है, क्लर्क की पोस्ट है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट है, अगर ये सिलेक्ट की हैं तो आपको भरनी है जो है ग्रुप सी का सीईटी का स्कोर, ठीक है। अगर भरी है ग्रुप डी की, पीएन है, डाक रनर है, बेलदार है, माली है, चौकीदार, स्वीपर, कुक, तो आपको भरना है ग्रुप डी का स्कोर। क्यों? क्योंकि जो भी जिस भी कैटेगरी की पोस्ट है, यानी डी की है तो डी का स्कोर उठाया जाएगा। आपको पता है अगर बेलदार का एक्सपीरियंस है तो बेलदार के लिए वैलिड रहेगा, क्लर्क का एक्सपीरियंस है तो क्लर्क के लिए रहेगा। वही सेम जॉब रोल वाला काम है। अगर ग्रुप डी के सीईटी के मार्क्स अपलोड करोगे तो ग्रुप डी की पोस्ट में जोड़े जाएंगे वो, और ग्रुप सी का अब मान के चलो बहुत से कैंडिडेट ने डी ग्रुप का दे रखा बस, और वही अगर वो ये सोचे कि क्लर्क में उनके सीईटी के नंबर जुड़ेंगे तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। आपके पास अगर ग्रुप सी का क्लियर है सीईटी तो ग्रुप सी की पोस्टों के लिए ही वो नंबर जोड़े जाएंगे सीईटी के। अगर ग्रुप डी का क्वालिफाई है तो ग्रुप डी के लिए ही पोस्टों के लिए वो नंबर जोड़े जाएंगे। आपका जो सीईटी का स्कोर है उसकी वेरिफिकेशन के बाद वो ऐड करके दिखाया जाएगा आपको। आपको दिखा भी देते हैं, इस तरीके से नीचे दिखाई देगा आपको यहाँ पे जैसे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। Do you have CET, CET registration, CET roll number, result, CET group, यहाँ पे ग्रुप में मेंशन होगा सी का है या डी का है, और यहाँ पे सीईटी का स्कोर मेंशन होगा। तो जिसने ग्रुप डी का सीईटी क्वालिफाई कर लिया है अपने ग्रुप डी के सीईटी चढ़ाओ, अगर डी का आपने क्लियर कर रखा तो, और डी की ही पोस्टें आपने जो है अप्लाई कर रखी हैं। अगर पीएन के लिए अप्लाई कर रखा है तो डी का ही स्कोर यहाँ पे अपलोड करो, ना कि सी का। अब बहुत से कैंडिडेटों के कमेंट आएंगे, फॉर्म तो सबमिट हो चुका है, फॉर्म सबमिट हो चुका है, कोई बात नहीं है, भर्ती जा चुकी है, कोई बात नहीं है। ये डाटा आप किसी टाइम भी अपडेट कर सकते हो, अपनी रिक्वेस्ट लगाओगे। कैसे अपलोड करना सीईटी का, उसके बारे में वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो देख लेना कैसे आपको अपलोड करना है। बात आती है फॉर्म खोलेंगे तो खुलेगा नहीं, तो क्या करना पड़ेगा, रीओपन, ठीक है, रीओपन करना पड़ेगा। अगर आपको यहीं फोर्थ स्टेप पे दिखाई दे रीओपन का ऑप्शन, तो आप फॉर्म को अपने क्लिक करके रीओपन कर लेना, नहीं तो अपनी ग्रीवेंस लगाओगे। फॉर्म रीओपन कैसे करना है उसकी वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वो वीडियो देख लेना। फॉर्म आपका रिक्वेस्ट लग जाएगी, फॉर्म आपका एक दो दिन में, तीन दिन में, चार दिन में रीओपन हो जाएगा। टेक्निकल टीम के जब पास जैसे HKRN में पहुंचेगा वो रीओपन कर देंगे और आप जो है सीईटी के मार्क अपलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो बात को समझ गए होंगे। अगर ग्रुप सी की पोस्ट भरी है तो सी का सीईटी, और ग्रुप डी की पोस्ट अगर भरी है तो ग्रुप डी का सीईटी के मार्क देखे जाएंगे। ठीक है, अगर ग्रुप डी की अगर आपने पीएन कुक चौकीदार ये भरी है तो अपने ग्रुप डी के ही मार्क अपलोड करो जो आपका सीईटी क्लियर हो चुका है। ठीक है, रिकॉर्ड आपके पास आ ही चुका है, रोल नंबर आ गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास है, ठीक है, रिजल्ट आ चुका है, स्कोर कितना बना है वो भी आ चुका है, तो आप यहाँ पे अपलोड कर दो अपना, अगर डी की पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है। तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी। बार बार कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे कि मेरा डी का रिजल्ट कैसे अपलोड करूं, दोनों होंगे नहीं एकदम से, अभी ये दिक्कत आ रही है कि दोनों एकदम से नहीं हो रहे हैं, तो अपना एक अपडेट कर लेना जिस भी पोस्ट के लिए आपने अप्लाई कर रखा है। ठीक है, दोनों एक साथ अभी नहीं हो रहे हैं। ठीक है, तो एक कर लेना जो भी आपने प्रेफरेंस दी हुई है जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर चुके हैं। ठीक है, तो ये जानकारी आपके लिए रहेगी, और जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना।